हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टू माई चैनल आप सबको मेरे चैनल में स्वागत है जे माता रानी तो फ्रेंड मेरे नए ब्लॉप में आप सबको स्वागत है तो फ्रेंड हम लोग ना होटल से आ गये थे उसके बात ना फ्रेंड साम को ना एक भजन किर्थन प्रोग्राम था हम कमारे बिल्डिंग के एक दीधी ही करार है थे एक मंदीर में तो हमें मंदीर में ना जाना था तो फ्रेंट चलिए जाते हैं मंदीर भजन करतन प्रोग्राम में और मैं आप लोगों दिखाती हूँ यहाँ पे भजन किर्टन कैसे होता है दिखाती है। तो फ्रेंड मैंना महां से किर्टन से आ गई और तन्वी का सौंग क्लास भी था तो फिर मुझे ना किसी से मुबाइल बीजना पड़ा तो फिर मैं आपको पूरा किर्टन अच्छे से दिखा नहीं पई और फिर मुझे आधा से ही तन्वी को मुबाइल भीजना पड़ा तो फिर घर आ गई और अभी फटाफट रात का डीनर रेडी करूँगी और मैंकी तो खाना खा लिया है आठ बजे पुरा किर्टन खतम आठ ये गड़ी फास्ट है आठ बजा है आठ बजे किर्टन खतम हुआ आठ दस हो रहा है ये दस मिनिट फास्ट है आठ दस में किर्टन खतम हुआ और मैं आ गई आके मेगी को हस्बन ने खाना दे दिये और अभी मेगी गया है बाहर वाकि कि य arriv इन्र बनाती हूं कि न फ्रेंच ही यह न दूसरा दिन का वीडियो है इसपे एड़ कर दिया है में काफी दिन से सूच रही थी कि अपने आपको ठोड़ा साथ सामित के ने हैर कॉट भी कर दिया है मेरा decision लिया कि hair straight करूंगी तो फिर उन्होंने मुझे बोला कि hair straight मत कराओ तो क्योंकि ना मेरा hair fall बहुत ज़्यादा हो रहा था तो उन्होंने बोला कि chemical लगेगा तो और ज़्यादा hair fall होगा बोलके तो फिर friend मैंने सोचा कि क्यों ना मैंना थोड़ा सा ना हाइलाइट कराओ अपने बालों को तो फिर ना मैंना हाइलाइट करा रही हूँ तो फिर देखिए आप कैसे हाइलाइट होता है बोलके पहली बार करा और हेर कट तो मैं हर एर में एक बार दो बार कराते रहती हूं तो फ्रेंड मैं बहुत एक्साइटेट थी पहली बार में हाइलाइट करा रही है अपने भालों को मेरे हस्बेंड वोल रहते हैं मत करा मत करा हैर स्ट्रेट करा ले बट मेरा बाल इतना करली भी नहीं है कि मुझ परची आना जाना रहें तो बस और मुझे पाइलर में वह मैं मैं वह भी मुझोः की हेर स्ट्रेट में कआम का लगता है उप्राज़ अगर से लगता है तो ऐसे में बहुत सारा मेडिसिन भी खारत दियू तो तो सायद मुझे एफेक्ट हो और जदा हैर फोल हो तो फिर मैं नहीं कराओ बोले वो मुझे उनको पुरा क्लियर बताना पड़ा तो फिर वो बोले मत कराओ बहुत अच्छी है हो तो बोले मत कराओ और मैं जो हाइलाइट करा रही हूँ वो पुरा जड़ से कलर नहीं होता है तो थोड़ा से जड़का बाल को छोड़के ऊपर का बाल को पकड़के वह हाइलाइट कराते हैं तो फर्स्ट बार करा रही हूं तो देखते जाहिए कैसे हाइलाइच हो रहा है क्या हो रहा है और फिरे फेस पे कैसे दिखेगा बोलके तो एंड तक वीडियो आप लोग देखें और मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइट हूं कि कैसे दिखेगा बोलके तो फ्रेंट देखते जाहिए आप लोग क्या है कि अब बाइब बॉड़ दिकाइब बॉड़े इसे रहे मुझेए इसे रहे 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 और तो फ्रेंड पालर से मेरा कटम हो जाने के बात्ता मेरा हेर मेरा कलर निया अच्छे से तो फिर फिर वह पालर वाली बुली कि घर चले जो खर में आठी आधा घंटा एक्ष्ट्रा रखना क्योंकि वह पालर भी बंद कर रहे हैं तो उसने बुला कि इतना पैसा घर्चा करके जल्दी जल्दी वौर्श कर लेंगे तो मेरे हैर में अच्छे साथ कर नहीं के इसलिए नच together जारी जलद जी नहीं करूंगी और क्यों इतना जल्द बाजि कांप करना है तो फिर जो पालर में करूंगी इसे अच्छा में घर जाकी अच्छे से हायरवश ना कर लो की ताकि कुछ टायव भी मिल जाएगा और मेरे बालों में अच्छे सा हाइलाइट का कलर भी आ जाएगा है है नम तो भुनेन आप लोग धुनकी से दिखाऊंगी अच्छे से पुरा मेरा our जो कटिंग भी वह वह भी दिखाऊंगी और मेरा हाइलाइट किया गड़ वह भी दिखाऊंगी तो अभी थोड़ा सा मार्केट आई हूँ सब्जी खरीद लूँगी यहां से दो पहले हैं तो यहां वाई है वह तो अज़ा कि ने लेंगे घर जाके फिर में अपर को लेते हों पर यह ना मेरे देखो सारा बाल इधर उदर हो गया है अब इज़ा को हैर वाश कराना है घर आ गई हो और पाल की लेंट भी मैंने छोटे कर दिया है सपनस्याद। विवार्म जलमें बाल चाह़के करोचिया जाएसधा यह जाए पता चेल वास्पार इसाक की पराथकर ने से ने घर बिच में गये लॉह कि मैं तो है हो जुआ मेगई जार मेरे सार्स उचल उचलगे कर मेरे सरीर में आ और पहल दुक्त only कि आसर नतर बार को राव कि लड़ी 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 लड़ लुकिक तक chilly लड़ी लडी लड़ी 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 मतिएी चीड़ी लटेन हाई इसको वास करना है चोमा तभी दया इससी अब लगाई है हाईलाइट कर आई है हाँ बालर जाते हैं हलो फ्रेंड वेलकम बैक टू मैं चैनल आप सबको मेरे चैनल में स्वागत है चेमाता रानी तो फ्रेंड अभी मैं जा रही हूं नियूरो का मेरा आज का डेट है तो मैं सब्सक्राइब का आज मेरा डेट है तो हैर कट है और जो मैंने बाल जो हाइलाइट कराया था बिल भी मेरा कलर नहीं आया क्योंकि जो मेरा हैर का जो नेचुरल कलर ना बहुत ज़्यादा ब्लैक है इसलिए वो मैंने फिर पालर से बात के आपने तो देखा ना इसे मैं वीडियो में आप लोगा आगे दिखाई कि मैं वो पालर में वाश नहीं कराया अपना हैर क्योंकि उन्होंने मुझे बोला कि आप और थोड़ा टाइमिंग रखो बोल के क्योंकि मेरा एर ना इतना ज़्यादा काला है ना कि वो कलर ना नहीं चड़ा था मेरे बाल पे तो इसलिए मैं घर आ गए घर आके भी मैंने बहुत जादा टाइम तक रखा उसके बाद फिर मैंने वाश किया ना तो नहीं चड़ा क्योंकि उन्होंने थोड़ा सही पाउडर मिलाया था क्योंकि आल्रेडी ना मैं उनको बता दी थी कि मैं मैं इडिसील भी खाती हो और मेरा हैल्फॉल भी होता है तो उन्होंने डर से उ LED जो पाउडर नहीं मिलाया था कुण होने थी बता दीयाधा कि आपका फिर बाल में इफ्प क्लीक और था बिश्यों से पीचे दो करी ती वह अतला कोई नहीं पिर में उझे वो इन बुलाई हैं बुले हैं कि आपका सेम चार्ज में फिर मेरा वो750 कलष कर देंगे बूलकर हाइलाइट ito करना है मिलकों फिर वो तो और बुझे कर देंगे बोल के तो जा रहे हूं मैं है तो फिर में जाओंगी फिर पालर तो घर में तो कर दी हूं सारा खारवना बना के मेगी को छोड़के फिर मैं जा रही हूं मेरा हेर कट कैसा लग रहा है बताईएगा क्योंकि इस बार में कोई स्टेप कट नहीं करी सिंपल करी मैं ना सोच रही थी कि ना स्ट्रेट करूंगी बोलके बट उन्होंने खुद ही मुझे बोले कि मत कराओ क्योंकि केमिकल जड़ से लगेगा फिर और ऐसे भी फिर मेरे सर म पर जड़ा है मसीन अभी-ख़ी मुझे लगेगा तो फिर मैं उसी में कर लोगी तो उतना भी ज्यादा मुझे ज़री नहीं लगा तो फिर मैं नहीं करी आई लाइट का लर नहीं आया तो आज फिर से जाओंगी और कर लोंगे हाईलाइट तो फिर हॉस्पितल में मिलता है तो प्रंड हॉस्पिटल आई हूँ और डॉक्टर को भी मैंने दिखा दिया बस अभी मेडिसीन लेना है लोगा तो मेडिसीन के लिए बस नंबर लगाई हुई हूँ बस अभी मेडिसीन ही लेना है मेरे को अन्म मुझा है यहाँ पे वैठकर मेरे संहीक है कर दो कर दो कर दो मोटियो मैं सो समोसा ही पसंद तो फ्रेंड मैं तो डॉक्टर को दिखा वखा के मैडिसीन भी लेके आगे खुब सारा मैडिसीन मिला मुझे और वहां से सुबह से हमने नास्ता भी नेक किये थे गड़ से तो नास्ता भी कर लिए और एक्स्ट्रा मेपने लिए ना क्रीम रोल भी लेके आई हुँ मुझे क्रीम रोल बहुत पसंद है कि मैं जादा पसंद है क्रीम रोल लाई और और लेके आई हुँ और एक ना छुटकु सा माजा लेके आई हुँ और ना एक दिन ना पाव भाजी बनोंगे लोके ना और वो लेके आई हुँ पाव भाजी का वो पाव लेके आई हुँ तो भस खाते खाते लेए तो पहने आप लोग खाई है आ आ था कि देशी है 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 इस तक अब दो बिदिन या लेजिए पॉपी राइट क्लेम आजाता है आइसे करते हैं जब भी मैं वीडियो बनाती हूँ गाना स्टार्ट कर देते हैं मेरा पॉपी राइट क्लेम आजाता है अब हम वह भर जासे मैप से मिलते हूँ हॉस्पिटल से ना हम थोड़ा आ गया थी इधर सॉपिंग करने के लिए तो तनिभी के लिए लेंगे सूज में कुछ लेंगे तो वह काफी दिन से बूलती कि बपल कलर का उसको सूज लेना है तो उसको हमना थोड़ा सप्राइज भी दे देंगे तो खूस हो जाएगी तो इस अन्वी के लिए देख रहे हैं सूज सुज देखते हैं तनवी के लिए पॉपल में मिलने गटो और तनवी के लिए एक हमने न प्रेस भी लिया है पॉपल में मैं आपको दिखा रही हूं करते हैं पॉपल कलर में सिलेक्ट करके मैं आपको दिखाऊंगी आ गये ना वी माट पर वहां पर नहीं मिला हम लोगो तनवी का पॉपल सूज तो हम आगे इदर इदर हो इदर हो इतना सारा तन्वी के लिए हमने ले लिया इसारा तन्वी के लिए पिलीं करने है तो आज ना तन्वी का खूब सारा सौपिंग हुआ है पूरा यहां पर देखिए उसका ही कपड़ा कपड़ा है हम लेने गए थे सूज बट वीमार्ट से और विसाल से दोनों से उसके लिए हमने कपड़ा ही ला दिया है और सूज नहीं मिला उसके लिए उसको परपल कलर नियोन कलर यह बहुत पसंद है उसको तो बस उसको पसंद करके ही हमने उसका नियोन कलर हो गया परपल कलर हो गया वैसे ही हमने उसके लिए ड्रेस ला दिया है तो उसका परपल कलर का सूज नहीं मिला है उसके पास सूज बहुत है सूज है संडल है चपल ह फिर बें उसको purple color में ही सूज चाहिये था जो कि नहीं मिला हमें तो फिर बाद में हम उसे purple color का samh Chuuz में उसे ढूंड के ही उसको खरीद दूनगे इसल едवे फिर मैं नहीं ली और फिर हम आगे आज जब स्कूल से आई इकी न तो उसको जब दूनगी यह वाला उसके लिए सर्प्राइज रहेगा तो उसका क्या रियक्सन रहेगा तन्वी का देखेंगे हमें सब बोलती है कि मम्मी जाते हैं मम्मी पापा मेरे ले कुछ लाक लेके नहीं आते हैं बोलके हमें सब बोलती है पर आज उसी के लिए ही सारा लेके आये हैं तो न पहन सब जाभाएट में धिली चुछूट खोलैंगे केैट निम्हाने उट пропान खोला केम इसको ने चक्वाइट और ऐलो हुआ ने व्हाइब हले होुज है कि नो हमें जाओंगी आजिजंके को अस दीमी मेशनेड क loyalty हिख रहा optimist screens अभी में जा के फिर उनको बोलेंगे तो यो बढ़ देंगी कलाव जालाओ पड़ागा इताप ऐसा दी आप तो फिर उनको बोलेंगे तो फिर जा ने लेक्ता है